नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। यूक्रेन से आखिरकार Patna पहुंचे छात्र, Bihar के कई IAS अफसरों का हुआ तबादला, अधिकारियों को देना होगा अब काम का हिसाब। Bihar में जमीन के सर्वे में मिली शिकायत तो नपेंगे कर्मचारी। Helicopter Drone के बाद अब Satellite Phone से भी पकड़ी जाएगी शराब। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। यूक्रेन से आखिरकार Patna पहुंचे छात्र। रूस और यूक्रेन के बीच में जारी तनाव अभी खत्म होता नहीं दिख रहा, जिससे यूक्रेन के लोग तो दहशत में है ही, साथ ही वहां पढ़ने और कमाने के इरादे से गए भारतवासियों को भी वहां से निकालना एक बड़ी चुनौती बन गई थी, जिसमें Bihar के भी कई लोग वहां फंसे हुए थे। हालांकि राहत की बात यह है कि Bihar सरकार ने अपने लोगों को वहां से निकालने की प्रक्रिया को तेज कर दिया है, जिसके तहत ही आज कई छात्र वापस लौटकर Bihar आए हैं। मिली जानकारी के अनुसार यूक्रेन में फंसे Bihar के सात बच्चे रविवार को Patna पहुंचे। दिल्ली में आठ बजकर पचास मिनट से पर आई फ्लाइट में सात बच्चे देखने को मिले। बच्चों के चेहरे पर घर आने की खुशी साफ दिखाई दी। बच्चों के स्वागत के लिए Bihar के डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद, उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन, जल संसाधन मंत्री संजय झा भी पहुंचे थे। एयरपोर्ट परिसर में छात्रों को लाए जाने के दौरान डीएम और अन्य अधिकारी भी पहुंचे। Bihar के कई IAS अफसरों का हुआ तबादला। बीते दिन Bihar में कई IAS अफसरों का तबादला देखने को मिला। सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी की गई अधिसूचना के अनुसार राजस्व विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह को विकास आयुक्त बनाया गया है। भारतीय प्रशासनिक सेवा के अन्य पांच वरीय अधिकारियों के विभाग भी बदले गए हैं। मुख्यमंत्री सचिवालय के सचिव अनुपम कुमार को Bihar विकास मिशन के निदेशक का जिम्मा सौंपा गया। उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव के रूप में तैनात ब्रजेश मेहरोत्रा को राजस्व एवं भूमि सुधार का, का कमान सौंपा गया। उन्हें संसदीय कार्य विभाग के अपर मुख्य सचिव का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। समाज कल्याण के प्रधान सचिव संदीप पेंड्रिक को उद्योग विभाग की जिम्मेवारी दी गई है। अब डाक विभाग करेगा मतदाता पहचान पत्र का सत्यापन। अब मतदाताओं के पहचान पत्र सही है या नहीं, इसकी जांच डाक विभाग करने वाला है, जिससे मतदान पत्र का सत्यापन तो होगा ही, साथ ही फर्जी वोटिंग पर भी नकेल कसने में काफी मदद मिलेगी। आपको बता दें कि राज्य में बड़ी संख्या में फर्जी वोटर और मतदाता पहचान पत्र का मामला सामने आने के बाद निर्वाचन आयोग सतर्क हो गया है। आयोग अपने सॉफ्टवेयर के अलावा अब डाक विभाग की मदद से फर्जी वोटरों की पहचान कर रहा है। साथ ही निर्वाचन आयोग ने निर्णय लिया है कि अब मतदाताओं के पास मतदाता पहचान पत्र डाक विभाग के माध्यम से उपलब्ध करवाया जाएगा। इससे मतदाता के सही पते का सत्यापन हो जाएगा। अधिकारियों को देना होगा अब काम का हिसाब। Bihar के सभी अधिकारियों को काम का हिसाब देना होगा, यानी कि अब इस बात पर नजर रखी जाएगी कि सरकार के पदाधिकारी और बड़े अधिकारी आखिर किस तरह कामकाज कर रहे हैं। सबसे खास बात यह है कि सरकार के पदाधिकारियों द्वारा कितना काम किया गया है और कितना नहीं, इसका हर महीने रिपोर्ट तैयार होगा। सभी विभाग में इसको लेकर फॉर्मेट तैयार किया गया है। किसी पदाधिकारी ने एक महीने के अंदर कितने काम किए, इसको लेकर फॉर्मेट में डिटेल भरी जाएगी। कैबिनेट सचिवालय विभाग ने सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव और सचिव को इसके लिए गाइडलाइन जारी कर दी है। कैबिनेट सचिवालय विभाग ने इसको लेकर सारी दिशा निर्देश भी जारी कर दिया है, जिसमें ये साफ कहा गया है कि पदाधिकारियों की तरफ से निपटाए गए कामों की मासिक तालिका विभागीय सचिव के माध्यम से भरी जाएगी। Patna के कई हिस्सों में हुई बूंदाबांदी, बारिश को लेकर कई जिलों में alert. Bihar में जैसे जैसे ठंड की विदाई हो रही है, वैसे वैसे मौसम भी अपनी अटखेलियां दिखा रहा है। यही कारण है कि Bihar में ठंड के साथ साथ बारिश का सामना भी लोगों को करना पड़ रहा है। आज सुबह भी Patna में बारिश देखने को मिली। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि प्रदेश का वातावरण काफी तेजी से बदल रहा है। ठंड का प्रभाव धीरे धीरे खत्म हो रहा है और गर्मी दस्तक दे रही है। प्रदेश में पछुआ का प्रवाह धीरे धीरे बढ़ता दिखाई दे रहा है। वर्तमान में धरातल से पाँच किलोमीटर ऊपर तक पछुआ हवा का प्रवाह है। पछुआ की गति में तेजी आने से वातावरण साफ रहने की उम्मीद है। उधर बंगाल की खाड़ी से नमी आने के कारण प्रदेश के दक्षिणी भाग के आकाश में बादल छा सकते हैं, लेकिन प्रदेश के अधिकांश हिस्से का आकाश साफ रहेगा। Bihar में जमीन के सर्वे में मिली शिकायत तो नपेंगे कर्मचारी। Bihar में जमीन सर्वे में शिकायत अगर मिलती है तो अब लापरवाह कर्मचारियों का नपना तय है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में भूमि सर्वे का काम काफी तेजी से चल रहा है। इसमें कर्मचारियों की लापरवाही की शिकायतें भी मिल रही हैं और आम रैयतों को इसके कारण परेशान होना पड़ रहा है। इसी को लेकर अब राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने कार्यस्थल से गायब रहने वाले सर्वेक्षण कर्मियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई का आदेश जारी किया है। शनिवार को Patna में हुई बंदोबस्त पदाधिकारियों की बैठक में अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने कहा कि अमीन, कानूनगो और शिविर प्रभारी जैसे कर्मियों के बारे में कार्यस्थल से गायब रहने की शिकायत बड़े पैमाने पर मिल रही है। जरूरत पड़े तो ऐसे कर्मियों को सेवा से हटाने तक की कार्रवाई की जाए। Maulana Azad Medical College MAMC ने निकाली रिक्तियां। Maulana Azad Medical College MAMC ने सहायक प्रोफेसर के कुल मिलाकर एक सौ उनचास पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो फिलहाल इसकी जानकारी साझा नहीं की गई है, लेकिन जल्द ही उम्मीद है कि इसकी जानकारी भी साझा कर दी जाएगी। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 16 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.mamc.ac.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। Bihar के जिलों में लगेगा रोजगार मेला। Bihar में बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है। हालांकि इन सब के बीच Bihar सरकार की तरफ से Bihar में युवाओं को रोजगार मुहैया करवाए जाने को लेकर कई प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में Bihar के श्रम संसाधन विभाग मंत्री जीवेश मिश्रा ने ईटीवी भारत से बातचीत के दौरान बताया कि विभाग अपने स्तर से Bihar के बेरोजगार युवाओं को रोजगार मुहैया करवाने की दिशा में काम कर रहा है। उन्हीं में से एक है रोजगार मेला। इससे काफी संख्या में युवाओं को रोजगार मिलेगा। लगभग 20 से पच्चीस हजार युवाओं को इसका लाभ मिलेगा। मंत्री जी की माने तो Bihar में बेरोजगारी को दूर करने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ राज्य सरकार बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने के लिए रोजगार मेले की शुरुआत करने जा रही है। Helicopter Drone के बाद अब Satellite Phone से भी पकड़ी जाएगी शराब। Bihar में शराबबंदी कानून को सफलतापूर्वक लागू करवाने के लिए Bihar सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। इसी बीच Bihar सरकार की तरफ से हाल ही में शराबियों और शराब तस्करों को पकड़ने के लिए हेलीकॉप्टर से और ड्रोन से जांच पड़ताल करवाई गई थी। वहीं अब शराबियों को पकड़ने के लिए और शराब माफियाओं को पकड़ने के लिए Satellite Phone का इस्तेमाल होने वाला है। मिली जानकारी के अनुसार शराब माफियाओं नकेल कसने और धरपकड़ के लिए मद्य निषेध विभाग अब Satellite Phone का उपयोग करेगा। इस फोन में इनकमिंग और आउटगोइंग दोनों स्थिति में प्रति कॉल अठारह रुपये शुल्क लगता है। विभागीय अधिकारियों के मुताबिक जंगला, दियारा और पहाड़ी इलाकों में विभाग और पुलिस की टीम को छापेमारी और सूचनाओं के आदान प्रदान में नेटवर्क की परेशानी होती है। पूरे राज्य में हो रही है पक्षियों की गणना। Bihar में पहली बार पक्षियों की गणना का काम हो रहा है, जिसकी प्रक्रिया 16 फरवरी से ही जारी है। ये गणना वेटलैंड इंटरनेशनल संस्थान के सहयोग से पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग करवा रहा है। इस संबंध में योजना बनाने के लिए बैठक जनवरी 2022 में शुरू हो गई थी। इनमें कई संस्थानों के पक्षी विशेषज्ञ जुड़े थे। इसके बाद ऑनलाइन प्रशिक्षण की व्यवस्था बनाकर कार्य योजना तैयार की गई। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि सरकार की तरफ से किए जा रहे इस प्रयास में देशी पक्षियों के साथ साथ हर साल आने वाले विदेशी पक्षी भी शामिल है। इस गणना की रिपोर्ट अगले महीने आने की संभावना है। इसके बाद राज्य में अलग अलग प्रजाति के पक्षियों की संख्या की जानकारी मिल सकेगी। Bihar में घर बनाना होगा महंगा। आने वाले समय में Bihar में घर बनाना और ज्यादा महंगा हो सकता है। इसी बीच कोयले का दाम बढ़ने के मद्देनजर ये आशंका जताई जा रही है। भारत कोकिंग कोल लिमिटेड ने कोयले का सरफेस ट्रांसपोर्टेशन चार्ज चौबीस रुपये प्रति मीट्रिक टन बढ़ा दिया है। पहले यह सड़सठ रुपये प्रति मीट्रिक टन था, अब बढ़ाकर इक्यानवे रुपये प्रति मीट्रिक टन कर दिया गया है। कोयले के सरफेस ट्रांसपोर्टेशन चार्ज में बढ़ोतरी से कोयला आधारित उद्योगों का उत्पादन लगातार प्रदेश में ईंट भट्ठे भी कोयला आधारित हैं। इस कारण उत्पादन लागत बढ़ने की स्थिति में ईंट के दाम बढ़ने की भी चिंता जताई जा रही है। भोजपुरी गाने के बाद अब T series के लिए गाएंगे Pawan Singh. अपने भोजपुरी गानों के लिए मशहूर Pawan Singh जल्द ही अब T series के लिए गाने वाले हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार और सोशल मीडिया पर हाल ही में वायरल हुई तस्वीर को हम देखें तो जल्द ही Pawan Singh T series के साथ आ सकते हैं। आपको बता दें, हाल ही में Pawan Singh की तस्वीर T series के दफ्तर में T series के चेयरमैन के साथ दिखी थी, जिसके बाद से ही ये कयास तेज हो गए कि जल्द ही Pawan Singh T series के लिए गाना गा सकते हैं। इतना ही नहीं, इस तस्वीर के वायरल होने के साथ ही Pawan Singh ने भी अपना बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि बस थोड़े समय का इंतजार करिए, जल्द ही कुछ बड़ा लेकर आ रहा हूं। ज्ञात हो, हाल ही में पवन लंदन से लौटे हैं, जिसके बाद यह मुलाकात उनकी पहली मुलाकात मानी जा रही है। मुख्यमंत्री के राष्ट्रपति बनने की चर्चा पर फिर से Chirag ने उठाया सवाल। इन दिनों Bihar की राजनीति में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के राष्ट्रपति उम्मीदवार बनने जैसी कई बातें कही जा रही हैं। हालांकि यह बात अलग है कि खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इन बातों का खंडन किया है। साथ ही इस बात से इनकार किया है कि वो इस बारे में अभी कुछ भी नहीं जानते हैं। हालांकि मुख्यमंत्री के इस बात पर विपक्ष में बैठे नेताओं को यकीन नहीं हो रहा है। यही कारण है कि जहां एक तरफ सीएम नीतीश इन अटकलों को इनकार कर चुके हैं, वहीं Chirag ने फिर से इसी मुद्दे को लेकर सवाल उठाया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि सीएम नीतीश कुमार अपनी महत्वाकांक्षा के लिए Bihar और बिहारियों को सूली पर चढ़ाने से परहेज नहीं करेंगे। आज की तारीख में तो मुख्यमंत्री अपने प्रदेश में मटेरियल नहीं हुआ, वो पीएम और प्रेसिडेंट मटेरियल कैसे हो सकता है। उन्होंने कहा कि रह रहकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी और कुर्सी की लालच बढ़ती जा रही है। टीम इंडिया की जीत के बाद रोहित शर्मा ने इस खिलाड़ी की खूब की तारीफ। भारत बनाम श्रीलंका के बीच खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भारतीय टीम को जीत मिली। हालांकि जीत के बावजूद भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने टीम की कमी बताई, साथ ही एक खिलाड़ी की जमकर तारीफ की है। मैच में मिली जीत के बाद रोहित शर्मा ने कहा कि इस मैच में सबसे सुखद बात यही रही कि मध्यक्रम के बल्लेबाजों ने अपना दम दिखाया और इनके बीच जो साझेदारी हुई वो काफी अच्छी थी। मैं गेंदबाज पर सख्त नहीं होना चाहता क्योंकि ऐसा होता है। हमने शुरुआती कुछ ओवर्स के दौरान अच्छी गेंदबाजी की और उन्हें रोकने में सफल रहे। हमारे गेंदबाजों ने आखिरी पांच ओवर्स में अस्सी रन दिए और इस पर हमें गौर करने की जरूरत है। हमने पहले पंद्रह ओवर तक अच्छी गेंदबाजी की, पिच शानदार थी और गेंद अच्छी तरह से आ रही थी। वहीं रोहित शर्मा ने संजू सैमसन की भी काफी तारीफ की और काफी ज्यादा वो उनसे प्रभावित नजर आए। देश भर में कोविड नाइन्टीन के मामलों में राहत तो वहीं Bihar में भी कम आ रहे हैं मामले। भारत में एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के दस हजार दो सौ तिहत्तर नए मामले सामने आने के बाद अब संक्रमितों की संख्या बढ़कर चार करोड़ उनतीस लाख सोलह हजार एक सौ सत्रह हो गई है, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या गिरकर एक लाख ग्यारह हजार चार सौ बहत्तर हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने रविवार सुबह ये जानकारी साझा की है। मंत्रालय के सुबह आठ बजे के अपडेट के अनुसार देश में संक्रमण से दो सौ तैंतालीस और मरीजों की जान चली गई है, जिसके बाद जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर पांच लाख तेरह हजार सात सौ चौबीस हो गई है। वहीं Bihar की बात करें तो Bihar में कोविड नाइन्टीन के पचास मामलों की पुष्टि हुई है, जिसमें सबसे ज्यादा मामले राजधानी Patna में पाए गए हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रामनवमी मांझी, रोहित कुमार सिंह, संजय कुमार, अजय कुमार, केशरी गौतम कुमार, प्रवीण कुमार, संजीव कुमार, दिव्यांशु कुमारी, विकास कुमार, प्रिया यादव, लाल बहादुर कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। जिन भी यूजर का जवाब हमें अच्छा लगेगा उनके नाम हम वीडियो के अंत में लेने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। हालांकि सवाल की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल जी ओ वी पी वी टी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार श्रीलंका के खिलाफ भारतीय टीम को मिली जीत का श्रेय आप किसे देंगे? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।